सिंह राशि के दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। बात करेंगे मंगलवार 7 मई का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। दोस्तों, यह राशिफल आपके चंद्र राशि पर आधारित है। इसे आप अपने नाम राशि के आधार पर भी देख सकते हैं। इस राशिफल को निकालते समय ग्रह नक्षत्रों के साथ साथ पंचांग की गणना की जाती है। आज के राशिफल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, आपका लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, आपका वैवाहिक जीवन, आपका प्रेम जीवन और सेहत आज दिन भर किस प्रकार से रहने वाली है, शुभ अशुभ घटनाओं का भविष्यफल तय होता है। इस राशिफल को देखकर आप अपनी योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। दैनिक राशिफल ग्रह नक्षत्र की चाल के आधार पर आपको यह बताता है कि आज का दिन आपके सितारे आपके लिए अनुकूल है या नहीं, आज आपको किन मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा या फिर किस तरह के बेहतर अवसर आज आपके इंतजार में रहेंगे। दैनिक राशिफल को जानकर आप दोनों ही परिस्थितियों के लिए हमेशा सतर्क और सावधान रहेंगे। तो आइए राशिफल जानने के पहले आज के पंचांग के बारे में जान लेते हैं। आज मंगलवार 7 मई 2024, वैशाख कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बज के पैंतीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त 7 बजे होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन मेष राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि मेष होगी। बात करें अगर आज के मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के ग्यारह मिनट से सुबह चार बज के तिरपन मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से बारह बज के पैंतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के बत्तीस मिनट से शाम तीन बज के छब्बीस मिनट तक। आज के दिन अमृत काल का समय रहेगा आठ बजकर उनसठ मिनट सुबह से लेकर सुबह दस बज के सत्ताईस मिनट तक। साथ ही आज आज के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बना हुआ है पाँच बज के पैंतीस मिनट सुबह से लेकर शाम तीन बज के बत्तीस मिनट तक। आज अमृत सिद्धि योग बना है पाँच बज के पैंतीस मिनट से लेकर शाम तीन बज के बत्तीस मिनट तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। आज का राहु काल का समय रहेगा शाम तीन बजकर उनतालीस मिनट से शाम पाँच बज के बीस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब बात करते हैं आपके राशिफल के बारे में। सिंह राशि के दोस्तों, आज के दिन किसी से विवाद ना हो, इस बात का ध्यान रखें। मित्रों और परिवार के साथ मनमुटाव होने की संभावना है और स्वास्थ्य आपका बिगड़ सकता है। आज का दिन मध्यम फलदायी है। आपकी उच्च बौद्धिक क्षमताएं आपकी कमियों से लड़ने में आपकी मदद करेंगी। सकारात्मक विचारों से ही इन समस्याओं को दूर किया जा सकता है। आज आपका दिन व्यस्त रहेगा। व्यापार के सिलसिले में यात्रा करनी पड़ सकती है। यह यात्रा एक निरर्थक दौड़ साबित होगी। घरेलू सामान की खरीदारी के लिए जा सकते हैं। फिजूल खर्ची से बचें। आपके सारे काम आसानी से पूरे होंगे। लंबे समय से चल रही मामले में विजय प्राप्त होगी और इसके बाद आप काफ़ी राहत भी महसूस करेंगे। सिंह राशि के दोस्तों, अधिक अधिक भोजन और शराब के सेवन से बचें। बैंक से जुड़े लेन देन में आज के दिन बहुत ही सावधानी बरतें, नहीं तो ऑनलाइन फ्रॉड होने की संभावना भी बन रही है।
आपका जीवन आपका जीवन साथी आपकी मदद करेगा और मददगार साबित होगा। घरेलू जिम्मेदारियों में कमी और पैसों को लेकर विवाद आपके दाम्पत्य जीवन में खटास भी ला सकता है। आज आपको अपने मन से नकारात्मक विचारों को बाहर निकाल देना चाहिए। आज आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है। अपना रुख नरम रखें और अनावश्यक बहसबाजी से बचें। मनोरंजन के लिए समय निकालेंगे। पति पत्नी के बीच आपसी तालमेल बना रहेगा। आज के दिन भाइयों का भी सहयोग मिलेगा। वाहन और मशीनरी के प्रयोग में थोड़ी सावधानी जरूर बरतें। चोट लगने की संभावना भी बन रही है। सिंह राशि के दोस्तों, नया कारोबार शुरू करने के लिए दिन बहुत अच्छा बना हुआ है। आपका मन आज काफ़ी प्रसन्न रहेगा और भविष्य को लेकर कोई नई योजना भी बना सकते हैं। ऑफिस में दिन अच्छा रहेगा। आपके सारे काम आसानी से पूरे हो सकते हैं। शादीशुदा लोगों को आज कोई शुभ समाचार भी मिल सकता है। अगर आप आज किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो मुहूर्त देखकर ऐसा कर सकते हैं। आपके लिए अनुकूल दिन साबित होगा। भाग्य का भी आज पूरा साथ मिलेगा। इस राशि के जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें किसी बहुराष्ट्रीय कंपनी से नौकरी का ऑफर मिल सकता है। पड़ोसियों के साथ संबंध आज बहुत मधुर रहेंगे। माँ भगवती को लाल सिंदूर चढ़ाएं, आपकी सभी प्रकार की मनोकामनाएं शीघ्र ही पूरी हो जाएंगी। सिंह राशि के दोस्तों, आपका कठोर व्यवहार आपके जीवन साथी के साथ आपके संबंधों में तनाव भी ला सकता है। ऐसा कोई भी काम करने से पहले उसके अंजाम के बारे में जरूर सोचें। हो सके तो अपना मूड बदलने के लिए कहीं बाहर घूमने के लिए जा सकते हैं। आज के दिन कोशिश करें और वो काम करें जो आपको बहुत पसंद है, जिसे आप बहुत दिनों से करना चाह रहे थे लेकिन किसी कारणवश उसे कर नहीं पाए थे। खासकर आज के दिन माता-पिता को खुश करना आपके लिए थोड़ा मुश्किल काम होगा। उन्हें समझने की कोशिश करें और चीज़ों को उनके नज़रिए से देखें, आपको बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। आज का दिन कुछ मामलों में उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। आप किसी मित्र के साथ कोई नया व्यापार शुरू कर सकते हैं। कार्यस्थल पर किसी सहकर्मी से अनबन भी हो सकती है। वाणी पर संयम रखें। करियर को लेकर मन में किसी प्रकार की दुविधा भी बनी रह सकती है। साथ ही आपकी सेहत पहले से ठीक रहेगी और आपकी शाम कई तरह की भावनाओं से भी घिरी रहेगी और इसलिए तनाव भी दे सकती है। इसलिए ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी खुशी आपको आपकी निराशाओं से ज़्यादा खुशी देगी। आप किसी ऐसे सोर्स से पैसा कमा सकते हैं जिसके बारे में आपने पहले सोचा भी नहीं होगा। घर पर कोशिश करें कि आपकी वजह से किसी को चोट ना पहुंचे और परिवार की ज़रूरतों के हिसाब से खुद को ढालने का प्रयास करें। तो सिंह राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय श्री राम।